पूरानों किल्ला नजिकेई खोला बाटा आमी पूर्वा तर्फ चड़ेऊं जाहां पशु चरण का कारण जंगल बड़ी प्रभावित थियो मकैर कोद पाके भची खेत बांजो छोड़िया को थियो उकालो चरदा बाटामा आमीले नजिकेईको जंगल बाटा घांस रा पात बगेर आई रहेका आई मेही र केटा गेटी अरू बेटे हुँ तिनी अरू सामनने जिवन जिवन जिवना कठीन परिष्ट्रम गरी रहेका बाई पनी तेहांको चलन अनसार जेटी छरिलाए देवी मालिका को सेवा मां देवकी बाई आजिबन अविवाहीत रहनू पनी बाद देता बाटा बाटा बाणे मुक्त थिये लगातार सास से पचास मीटर मंदा बड़ता उकालो उखले पाचे दक्षन तीरा विरालो बाईको डाणा आयो जहां सिलगडी अवस्तित छा अन्ने पाहाडी बजार को तुला नमा सिलगडी बजार ठुलेई छा रा डूंगा बिच्छाएको सड़का दुवे पट्टी पक्की गार्शन। यस ठाउं को नाम को उत्पति बारे दुईवटा बनाई छन। धार्मिक विचार दारा अनुचार डाणा माथी राएको सिल बढ़नें बाटा नाम आयको जुन बनाई परति मोपनी सामाचु राडा सासन काल मा पुर्वा मा दनकुटा पस्चिम मा पालभा भाय जस्ते सुदूर पस्चिम का डोटी प्रसासन केंद्र थियो सुरू को बस्ती दक्षिन मा बाईरभ मंदर वरी परी केंद्री थियो रा मुखे शड़का आसपास करीब 40 अड़ा पसल शन बजार को बाईरी संपर्क धनगरी रा टनक पूर्शंग अशा जाम बाद्र भारतिये खचर ब्यापारी ले नून कपडार अरु सामान लेंशन देरे जस्च पसले नेवार जन तरा आफनो मोल थाला बाटे एती टाड़ा वसना आयका ले उनी अरू नेवार भासा बहुत कम प्रय गर्द शन डोटी जिल्ला को सदर मुकाम बाईकोले रा सेती अंचल का पार जिल्ला अरुगो केंद्रबिंदु परेगोले शिल्गडी मां तेरे सरकारी कार ले अरुशन शिल्गडी आईपुएको साजा आमें अत्तिन त बेस्त वायों जिल्ला पंचायत का सदर से अरू सवयकारी अजिकरी तरू भेला गरे राँखो संह लायका अवसादी रा लुगा फाटो बाढ़ने कोटा बारे रा विबिनना भुकम पर पिरित छेत्रा का लागी दनगड जनवरी 27 का दिन सभेरे उठेरा आमी इस चाड़े को बाट वायरे तला जरे हूं सितल वायकाले वराल वरली ना बड़ो आनन्दा दाई थियो तरा सूरे का किरन ले जब दिपायल को पस्चिन को पाढ़ लाई उजाल पारे तेया आमी ले बीरसिलो दिरिश्य देख्यूं 2000 मीटर वन्दा तौला पाखा अरू जंगल शखाब वायकाले नांगा थिये खेत अरू साना रा जीवन दान्ना कठीन परने गरी टूक रिये गा थिये तेसे लिए तेसे ताका तेहां चाल्स मैकुल्डेल्स ले गरी को एकसरबे चाड़ में डोटी का तीन परतिसत चेत्रा अरूमा पाड का मानिसर को ओईरू लागने कुरा को कल्फणा गर्ना गारू थिये ना बातावरेणी असर जे भायता पनी पुर्वांचाल चेत्रा को अनुबाब वाट यू प्रक्रिया आउना असंब वाय छो वन्ने को देहाई शाएको छो यहाँ पनी मला लाग का थिये दिपायल मा आमिला पर्खी रहेको बिवान मा चाड़ी करेव आदा वंटासमा बजांग र ब्यासिका बेडा का बथानले एक अप्तासमा दूखा गर्दै इन्डू परेको बाट पार गरेओं धन्गरी मा अंचला दिसको राणाकाल मा इटाले बनेको बिशाल अधर आट आओने हाटार उमद्दे डोटी अचांग बाजुरा रा बजांग बाट आओने पाहड यह रूथिये थारो अरू अरूले प्वाला अड़ी रा मूद्रा का साज़स रा कपाल कपास का लुगाले आफ लासिंग आरेका थिये थारो अरू पस्तिम का राना दंगावरा धारुको बेटने थलो दंगाडी वाय जस्तो लागते हो। आमीले दंगाडी में राद बितायों। जनवारी महिनामा पनी लामफोर्ट्टे को दुईरो लागयो। बोलीबल्टे बियाना दंगाडी छाडे हो। आदा गंटाको उड़ानमा दंगाडी तेखी महिन्द्र नगर सम्मको इलाकामा अगला अगला साल का रूख वायकाले जंगले डागी को देखियों। अनेत्र मंदा कंचनपूर को जंगल बड़ी फाइलियेको देखिन्थियों। कते कते खोलाका छेओं मा जंगल फाणियेका ठाउं एस्ता देखिन्थे मानों विचाल अरियो समंद्र मा सवसाना टापू अरू हूं। आमी महेंद्र नगर को पौस्तिम कुणामा कामचल अगरी बनाईयेको अवाय माईदान मा उद्रेपाची, अवाईजाज को आवाज थामीने बित्तिके, आमीले पहिलो आवाज काहट को मिलबाटे निसके काहट सीरेको आवाज सुन्यं। प्राकिर्तिक अवस्तमा परिवर्तन लेवने मानिस को भूमी का आमरो प्रतक्ष्य अगारी थियो जुन साल का रूख ले खंजोत नगरिये को जंगली माटवाट शक्ति प्राप्तगर थे रा जंगली जनावरला आस्रह दिन थे तिने रूख अरू मिलका ओरी परी बड़ा बड़ा रास बने रा पल्टी रहे का थिये तेट हाउं थिवा जहां जंगबाद ले बेलायत का प्रिंस अफ वेल्स ला एक सताब दे अगारी गिंतायर ठुलो सिकार गराई उनको मल बनाई देगा थिये शाय अथिती महाकाली पारी बनबास मां सोत्र फेबरो वरी अठार से शेत्तर मां आई पुए गा थिये बोली बल्टा जंगबाद ले 22 चना भारदार रा बलाद में साय अथिती लाए नेपाली सिम्या मां स्वागत गरे गा थिये आर्साय आर्साय सम्मिली त्यास साय सिकार मां मार्च छातारिक सम्मा प्रिंच अफ वर्स ले 14 बाग र एवटा चीदुआ को सिकार गरे बने और वर्ले चावटा बाग र सोय बन्दा बड़े बिगुने जातका मिरिका अरु मारे सन 1916 सम्मा कंचनपुर जिल्लामा 87 प्रतिसात जंगल सेत्र सुरक्षित थियो डड़ेल दुरार बईर्तरी सम्म जस्ता छेवचा का पारी जिल्ला बाट बसाय सर्रा आयका मानिस का थोरे मात्र बस्ती थिये बहु संखेक जंधा थारु थिये जुनकुरा सन 1931 को जनगड़ाना बाट पनी बुजिन से किना मने उक्ता जनगड़ानामा थारु मात्र बाशा बायका अरुको प्रतिसात चौरासी प्रतिसात चार पाईये को थियो सन 1931 मा कंचनपूर को कूल जनसंख्या 18887 र जन गनत्तो प्रति बर्ग मायल बार जाना थियो सन 1935 मा जनसंख्या बृति सपमेट तीन प्रतिसात थियो कंचनपूर अजे पनी भब्बे जंगल र बन्ने जन्तुमा संपन न थियो कंचनपूर को बदलीन अनुवार का मुख्य कारक हभाई माईदान काठ को मिल र बन्न फडानी थियो बिशाल रूपले जांगी एका लोर आले जेली एका अगला अगला साल का रूख मोनी को जंगली बाट चिछल दे धामिराल का गोला नाग दे आमेक पूर्वतिर लागियो समुद्र सता देखी दुई से सतरी मिटर अगला स्थान मा अबस्तित महेंद्र नगर जंगल को बीच मा रएको नाया बस्ति हो जांबाट उत्तर को पाहाड को फेडी देखींचा दक्षनी सिमाना को बेलाहरी बाट जिल्ला को सदर मुकाम सन 19-62 में यहां सारे परसी पहलो पल्ट जंगल फडानी बयो मुखे पूर्व पस्तिम सरक्का दुवे लाइन मों प्रसस्त कार्ट खर्च गरी बनायेका गार्चन जस्माद्दे दुई जर्जन पसल्छन डड़ेल दुरा बईतरी डोटी बाटा आयका आटारू बायक ते अनाधी कृत बसबास गर्न पार बाटा आउने अरूको पहले देखिने बेड लाएको थियो लाएको छा करव एक गंड़ा पसेम मा रायको टनपूर रेलवाई स्टेशन सीता सजिले संपरका उने बायकाले यह स्थाओं को ब्यापार बाटी जेमा ठूलो स्थान जा स्टेशन उनने से साइसर्थिमा यहां बाटा एक लाख किलोग्राम ग्यू रा तेस बंदा बड़ी यू पुरान दन्गरी बजार बाटा बाटा बारत तर्फ बाटा निकासी बायो तेस बायक अंचल को स्वधरम कामराय को रा उनांती सोटा स्वरकारी कायरलाय बायकाले महेंद्र नगर को उत्तरमा एक से चोन्ना किलोमीटर टिंकर सम्मा फईलियेको मागाले अंचल को बेवस्थापन का लागी मत पुने स्थान उगटिवेशा महेंद्र नगर मा भूमे को बन थियो हाल देखियेको फाटफोट फड़ानी समय बित्ते जाना क्यांसर जस्तो अंता फईली ने जाने छा रा जंगल को सगनता मासें दे आलको प्राकिर्तिक भूप्राकिर्तिक नक्षा रा जंसंख्या बनावर्तमा नहीं परिवर्तना आउने छा कंचन पूर को पह पहले को इस्तितिला लेरा भाभुक बन परने कुरा चायने किन वाने मानिसले रुक्सिता को आपनो तादाम में पहलु पल्त त्यागे देखिए यता नया सीमा अरु खोजना गरेको नाटक पुरानु कथा बईसाईगोचा माकाली अंचल का लागे आगे आउसदी ता अर अरेरा भीमान फेरी उड़ियो अपरान्डा को कडा पस्ची मी आवासांगे उड़्दाई जान्दा नीला डाना खोईरा पाहर माथी दावलागिरी अंडपोडा गंडे श्रा लांग्टां इमाल जस्ता सेता टाकुरा तोईरी रायका जस्ता देखिएंधी शन अठार से सेत्तर को मार्च महिना मा जंगभाद लाए महेंद्र नगर नाजी की जमना बाटा कार्षपंडों को थाप थाली पूगन चोविस दिन लागे गो थियो तेई दुरी आमेले पांस गंटा मा पूरा गर्यों यस सिग्रायता आतले आत्मकेंद्रित कार्षपंडों को आधु आमरा अगारी एक अरका का बिल्कुल बिपरित धुई नेपाल थिये दन्यबाद